Small cap mutual fund में अगर आप स्मार्टली इन्वेस्ट करते हैं तो ये एक ऐसी कैटेगरी है जो आपको नॉर्मल से कहीं ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स दे सकती है। मैं अपनी स्मॉल कैप से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस में इस बात को दोहराता आया हूँ कि स्मॉल कैप एक ऐसी कैटेगरी है जो जब रिटर्न्स देती है तो बहुत अच्छे रिटर्न्स देती है, लेकिन जब ये नुकसान देती है तो ये सबसे ज़्यादा नुकसान भी दे सकती है। तो अगर आप Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं या फिर अगर आप पहले से ही Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो Small Cap mutual fund investment से रिलेटेड कुछ ऐसी मिस्टेक्स हैं जिनसे आपको बचना चाहिए। तो इस वीडियो के जरिए मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ five small cap mutual fund mistakes that you should know. तो आइए जल्दी स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन, आप देख रहे हैं YourEverydayGuide. तो five small cap mutual fund mistakes में सबसे पहली मिस्टेक आ जाती है चेकिंग ओनली पास्ट रिटर्न्स। आपको अगर किसी भी Mutual Fund में इन्वेस्ट करना होगा तो ये बहुत ऑब्वियस सी बात है कि आप सबसे पहले उस Mutual Fund के पास्ट रिटर्न्स देखेंगे, क्योंकि पास्ट रिटर्न्स ही हमें ये बताते हैं कि किसी Mutual Fund ने पास्ट में कैसी परफॉर्मेंस दी है, यानी कि पिछले पाँच छह साल में किसी Mutual Fund ने कितने रिटर्न्स दिए हैं, जो कि गलत नहीं है। दुनिया का हर एक समझदार इंसान सबसे पहले किसी Mutual Fund के पास्ट रिटर्न्स को ही चेक करेगा। लेकिन स्मॉल कैप एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें आपको सिर्फ पास्ट रिटर्न्स को देख के इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उस Mutual Fund का एयूएम यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट को जरूर चेक करें। अगर आप ध्यान देंगे तो आप देखेंगे कि लार्ज कैप या मिड कैप Mutual Fund के मुकाबले जो Small Cap Mutual Funds होते हैं इनका एयूएम काफी ज्यादा लो होता है, क्योंकि हर कोई Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट करके एक्स्ट्रा रिस्क नहीं लेना चाहता। हर किसी को एक स्टेबल ग्रोथ चाहिए होती है। इसका मतलब ये नहीं है कि Small Cap Mutual fund कोई खराब चीज़ है या Small Cap Mutual fund में आपको इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। Small Cap Mutual Funds को बस बाकी कैटेगरी के मुकाबले थोड़ा सा एक्स्ट्रा रिस्की माना जाता है, इसलिए जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स होते हैं या फिर जो Beginner इन्वेस्टर्स होते हैं ये थोड़ा सा इससे डरते हैं। मैंने इस टॉपिक के ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इन सभी चीज़ों के बारे में बात की थी, तो आपको बाकी डिटेल्स उस वीडियो में मिल जाएंगी। खैर वापस पॉइंट पर आते हैं। तो क्योंकि Small Cap Mutual fund का AUM comparative to large cap mutual fund काफ़ी ज़्यादा कम होता है, तो अगर आप एक ऐसे Small Cap Mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं जिनके रिटर्न्स तो बहुत अच्छे हैं लेकिन उसका एयूएम काफ़ी ज़्यादा लो है, तो ऐसे में आपको उस Mutual Fund के अंदर लिक्विडिटी से रिलेटेड इश्यूज आ सकते हैं। Liquidity generally buying and selling को डिनोट करता है, तो सिंपल शब्दों में आप इसको ऐसा समझिए कि अगर किसी भी नेगेटिव सिनेरियो में अगर Small Cap Mutual fund में से एक साथ बहुत सारे लोग अपना पैसा विड्रॉ करने के लिए रिडेम्पशन रिक्वेस्ट डाल देते हैं, तो क्योंकि उस Small Cap Mutual fund का एयूएम ऑलरेडी काफी ज्यादा लो है, तो ऐसे में इतनी सारी एक साथ रिडेम्पशन रिक्वेस्ट को फुलफिल कर पाना एएमसी के लिए काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। तो ऐसे में उस Mutual Fund की परफॉर्मेंस पे भी काफी ज्यादा ड्रास्टिक इफेक्ट पड़ सकता है, क्योंकि इतनी सारी रिडेम्पशन रिक्वेस्ट को फुलफिल करने के लिए जो फंड मैनेजर्स होते हैं इनको अपनी जो सबसे बड़ी होल्डिंग्स होती हैं उस Mutual Fund की उनको सेल आउट करना पड़ सकता है। अब क्योंकि सबसे बड़ी होल्डिंग्स को ही सेल आउट कर दिया है तो इसका ऑब्वियसली जो एडवर्स इफेक्ट है वो Mutual Fund की परफॉर्मेंस पे भी पड़ेगा। तो आपको एक अच्छे रिटर्न्स वाले Small Cap Mutual fund में जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए, लेकिन आपको अपना अधिकतर अमाउंट एक ऐसे Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट करना चाहिए जिसका एयूएम हाई हो। इसके ऊपर एक एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मैंने यहाँ पर Small Cap Mutual fund की एक लिस्ट निकाली हुई है और इन Mutual Funds को मैंने पास्ट थ्री ईयर्स की परफॉर्मेंस के हिसाब से सॉर्ट किया हुआ है। तो अगर आप पिछले तीन साल के रिटर्न्स के हिसाब से देखेंगे तो जो B O I AXA small cap mutual fund है, इस Mutual Fund ने जो पिछले तीन साल में रिटर्न्स दिए हैं ये दिए हैं thirty seven point three five percent के रिटर्न्स।
उसके बाद Canara Robeco small cap mutual fund आ जाता है, जिसने दिए हैं thirty four point six zero percent के रिटर्न्स। लेकिन अगर आप इन दोनों ही Mutual Fund के AUM पे अगर आप नजर मारेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो B O I AXA small cap mutual fund है, इसका जो AUM है ये सिर्फ और सिर्फ 241 करोड़ रुपीस का है। वहीं अगर हम Canara Robeco small cap mutual fund को देखेंगे तो जो इसका AUM है वो है 2024 करोड़ का, जो कि almost around B O I AXA small cap mutual fund से 10 गुना ज़्यादा है। सेम इसी तरीके से अगर आप union small cap mutual fund पर नजर डालेंगे तो इसका AUM आपको देखने को मिलेगा 560 करोड़ का। लेकिन जो union small cap mutual fund है इसके रिटर्न्स अगर आप देखेंगे तो ये ICICI Prudential small cap fund या टाटा स्मॉल कैप फंड या DSP small cap fund इनसे कहीं ज़्यादा है। सेम ऐसे ही IDBI small cap fund या फिर HSBC small cap fund, ये कुछ ऐसे स्मॉल कैप फंड्स हैं जिनका AUM actually में 500 करोड़ से भी कम है। और जितना कि मैंने पिछले कुछ समय में स्टडी किया है, R&D किया है, एक्चुअली में ये रिकमेंडेड होता है कि आप एक ऐसे Small Cap Mutual fund में ही अपना पैसा इन्वेस्ट करें जिसका AUM at least 500 या 600 करोड़ के ऊपर का हो। तो ऐसे में अगर मुझे कोई small cap mutual fund choose करना होगा तो मैं या तो कैनरा रोबेको चूज़ करूँगा या कोटक चूज़ करूँगा या Axis small cap mutual fund choose करूँगा। एटलीस्ट ये कुछ ऐसे Small Cap Mutual Funds हैं जिनका जो AUM है ये 2000 करोड़ से भी ऊपर का है, तो मुझे नहीं लगता कि मुझे इन Small Cap Mutual Funds में कुछ भी लिक्विडिटी के इश्यूज आ सकते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि आप एक अच्छा Small Cap Mutual fund कैसे चूज कर सकते हैं, किन किन पैरामीटर्स को ध्यान में रख के आप चूज कर सकते हैं, तो इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, ये वीडियो आपके यहाँ पर हेल्प कर सकती है। सेकंड मिस्टेक आ जाती है investing lump sum amount in small cap funds. Lump sum investment का मतलब है एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर देना। अगर आपके पास आज 1 लाख रुपए हैं तो इन 1 लाख रुपए को एक साथ एक ही मार्केट वैल्यू पे इन्वेस्ट कर देने को हम लमसम इन्वेस्टमेंट बोलेंगे। लमसम इन्वेस्टमेंट एक्चुअली में कोई मिस्टेक तो नहीं होती, लेकिन हाँ ये बहुत रिस्की काम जरूर होता है। तो अगर आप किसी गलत समय में लमसम इन्वेस्टमेंट कर देते हैं और उसके बाद अगर अचानक से मार्केट गिर जाती है तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ी मिस्टेक भी बन सकती है। अब क्योंकि small cap mutual fund already काफ़ी ज़्यादा रिस्की होते हैं, काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं, तो ऐसे में अगर आप Small Cap Mutual fund में लमसम इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डेडली मिक्सचर बन जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये हमेशा ही ट्रू है और अगर आप Small Cap Mutual fund में लमसम इन्वेस्टमेंट कर देते हैं तो आपको हमेशा ही नुकसान होगा, ये टोटली मार्केट वैल्यू पे डिपेंड करता है। तो Small Cap Mutual fund में लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करने से आपको बचना चाहिए और आपके लिए बेटर यही होगा कि आप थोड़ा थोड़ा अमाउंट कुछ कुछ रेगुलर इंटरवल्स में आप इन्वेस्ट करते रहें, या फिर आप एसआईपी के थ्रू मंथली एसआईपी या वीकली एसआईपी इस तरीके से आप इन्वेस्ट करते रहें। अगर आप एक एक्सपीरियंस्ड इन्वेस्टर हैं और आप जानते हैं कब Small Cap Mutual fund actually में अंडर वैल्यूड होता है और कब आप एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आप अकॉर्डिंगली लमसम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हैं और आप स्मॉल कैप कैटेगरी या Small Cap Mutual fund को ज़्यादा अच्छे से नहीं जानते हैं तो आपको Small Cap Mutual fund में लमसम से बचना चाहिए। लमसम इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर और कब Small Cap Mutual fund को बाय करना चाहिए, कब Small Cap Mutual fund को सेल करना चाहिए, इनके ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो पहले ही बना चुका हूं, तो I am sure ये वीडियोस आपकी काफी ज्यादा हेल्प जरूर करेंगी। तीसरी मिस्टेक आ जाती है investing फॉर वेरी शॉर्ट या वेरी लॉन्ग टर्म। ये एक ऐसा पॉइंट है जो कि आपको थोड़ा सा अटपटा लग सकता है, क्योंकि हमेशा कहा जाता है कि आपको हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो जो कंपाउंडिंग है ये काफ़ी अच्छे से काम करती है, जो कि बिल्कुल भी गलत नहीं है और मैं इसके साथ हंड्रेड परसेंट अग्री भी करता हूँ कि अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है।
लेकिन लार्ज कैप या मिड कैप म्यूचुअल फंड के केस में। Small cap mutual fund की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी डिफरेंट हो जाती हैं। अगर आपके पास समय कम है, मान लेते हैं कि आपके पास कुछ पैसा है जो कि आप अगले तीन साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन तीन साल बाद आपको ये पैसा वापस चाहिए ही चाहिए। हो सकता है कि आपको अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए चाहिए हो, हो सकता है कि आपको अपनी शादी के लिए चाहिए हो, उस शादी में आप अपनी गर्लफ्रेंड को या बीवी को एक आईफोन गिफ्ट करना चाहते हो। तो खैर केस जो भी है, अगर आपके पास एक लिमिटेड समय है पैसा इन्वेस्ट करने के लिए तो आपको Small Cap Mutual fund में कभी भी अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है, पैसा भी जाएगा और गर्लफ्रेंड भी। खैर जोक्स अपार्ट, मैं इस टॉपिक को समझाने के लिए दो डिटेल वीडियो पहले से ही बना चुका हूँ, तो आप इन वीडियोस को जाके चेक कर सकते हैं। आप भी कहेंगे कि यार ये हर एक पॉइंट में अपनी दूसरी वीडियोस को ही प्रमोट किया जा रहा है, लेकिन एक्चुअली में मैं वीडियो बनाता ही कुछ ऐसे टॉपिक्स पे हूँ और जो भी वीडियोस मैं लेकर आता हूँ बहुत सोच समझ कर लेकर आता हूँ, जिससे कि आप पूरी बात को समझ सकें और अपने लिए बेस्ट इन्वेस्टमेंट ऑप्शन चूज कर सकें। तो अगर आप मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हैं और ऐसी ही कुछ और वीडियोज़ हैं जो आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ आती रहेंगी। अब क्योंकि इन्वेस्टमेंट्स और पैसा बनाने की बात चली रही है तो मैं यहाँ पर आपको सजेस्ट करना चाहूँगा एक बुक। इस बुक का नाम है द मार्केट विजर्ड्स। ये बुक सत्रह सबसे सक्सेसफुल मार्केट बीटर्स के इंटरव्यू और इन्फॉर्मेशन के ऊपर बेस्ड है, जो कि आपको इन्वेस्टमेंट्स को समझने में काफी ज्यादा हेल्प करेगी। और अच्छी बात यह है कि इस बुक को कंप्लीटली पढ़ने की बजाय अपने ज्यादा समय खर्च किए बिना आप इस बुक की बुक समरी को सुन सकते हैं कुकू एफएम पे, वो भी अपनी रीजनल लैंग्वेज में। आपकी रीजनल लैंग्वेज चाहे हिंदी हो, इंग्लिश हो, गुजराती हो, मराठी हो, आप कंफर्टेबली आप उसी लैंग्वेज में इस बुक की बुक समरी को सुन सकते हैं। Kuku FM is India's leading audio book platform with more than one thousand hours of content library and with over four point five star ratings on Play Store. और क्योंकि इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है कुकू एफएम ने, तो अगर आप कोड यूज करते हैं RANJAN50, तो जो कुकू एफएम का थ्री नाइनटी नाइन रुपीज़ का ईयरली सब्सक्रिप्शन है ये आपको मिलेगा फिफ्टी परसेंट ऑफ पे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ वन नाइनटी नाइन रुपीज़ में। इस ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहां से जाके इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। चौथी मिस्टेक आ जाती है investing major amount in small cap mutual funds. अगर आप जल्दी अमीर बनने के सपने देख रहे हैं और अगर आप ये सोचते हैं कि आप अपना ज़्यादा से ज़्यादा पैसा Small Cap Mutual fund में इन्वेस्ट करके ज़्यादा से ज़्यादा पैसा बना पाएंगे, तो आपका ऐसा सोचना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदेह साबित हो सकता है। जैसे कि मैंने इस वीडियो में पहले भी बताया है और अपनी हर एक वीडियो में मैं इस बात को रिपीट करता आया हूँ कि Small Cap Mutual fund जब अच्छे रिटर्न्स देते हैं तो बहुत अच्छे रिटर्न्स देते हैं, लेकिन जब खराब रिटर्न्स की बारी आती है तो Small Cap Mutual fund से ज़्यादा खराब रिटर्न्स कोई दूसरे Mutual Fund नहीं दे सकते। तो अपनी इन्वेस्टमेंट का major portion small cap mutual fund में इन्वेस्ट कर देना मुझे नहीं लगता कि आपके लिए ये एक अच्छा डिसीजन होगा, फिर चाहे आप एक यंग इन्वेस्टर ही क्यों ना हो। जितना मैं इस टॉपिक पे पिछले कुछ समय में आर एन डी कर पाया हूँ, एक थर्टी प्लस एज के इन्वेस्टर को कभी भी अपने पोर्टफोलियो का ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा amount small cap mutual fund में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। और अगर आप यंग हैं और अगर आपको लगता है कि आप कुछ एक्स्ट्रा रिस्क ले सकते हैं तो उस केस में भी आपको कभी भी अपने पोर्टफोलियो का थर्टी परसेंट से ऊपर का investments small cap mutual fund में नहीं करना चाहिए। मैंने एक वीडियो बनाई थी mutual fund investments according to age, जिसमें मैंने age wise mutual fund investments के बारे में बताया था कि किस एज में आपको कितना प्रोपोर्शन किस Mutual Fund में इन्वेस्ट करना चाहिए। तो इस वीडियो से आपको काफ़ी अच्छा आइडिया मिल सकता है कि Small Cap Mutual Fund में अपनी एज के अकॉर्डिंग आपको कितना प्रोपोर्शन इन्वेस्ट करना चाहिए। पांचवी मिस्टेक आ जाती है investing in too many small cap mutual funds. अगर आप अपना रिस्क कम करने के लिए multiple small cap mutual fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि कोई भी दो अच्छे small cap mutual funds enough हैं रिस्क और रिटर्न्स दोनों को बैलेंस करने के लिए। अगर आप दो से ज़्यादा Small Cap Mutual Fund में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको यहाँ पर कुछ खास एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि ज़्यादा Mutual Fund में पैसा इन्वेस्ट करने से जो पोर्टफोलियो ओवरलैपिंग होती है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे आपके जो रिटर्न्स होते हैं ये थोड़े कम हो जाते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको सबसे पहले दो अच्छे small cap mutual fund choose करने हैं जिसमें आपको ये वाली वीडियो हेल्प कर सकती है। उसके बाद आपको इन दोनों Mutual Fund की ओवरलैपिंग चेक करनी है। ओवरलैपिंग आप कैसे चेक कर सकते हैं ये वीडियो आपकी हेल्प करेगी। और एक बार अगर आपने ये दोनों चीज़ें फॉलो कर ली तो आप बिल्कुल सेट हैं, आप Small Cap Mutual Fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों जब हम Mutual Fund पोर्टफोलियो की डाइवर्सिफिकेशन की बात करते हैं तो आपको अपने पोर्टफोलियो का एक स्मॉल पोर्शन, जैसे मैंने बताया था ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट आपको Small Cap Mutual Fund में ज़रूर इन्वेस्ट करना चाहिए। और अगर आप इन पांच बातों को ध्यान में रखते हैं तो मुझे लगता है कि आप अपने लिए एक अच्छा डिसीजन ले पाएंगे। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प मिल पाई है तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करके रखते हैं तो जब भी मैं कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.